हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम Mahesh Bhaskar है। आज की जो क्लास होगी वो एक योजना के बारे में होगी जो EO/RO के आपके सिलेबस में लगी हुई है। तो इसका नाम है इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना। पहले मैं दो बातें आपको बता देता हूँ योजना शुरू करने से पहले। अगर आपने किसी रिस्पेक्टेड टीचर जो भी पढ़ा रहे हैं यूट्यूब पे पढ़ रखा है तो इस योजना को मुझसे पढ़ने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आपने बेहतर तरीके से पढ़ लिया होगा। दूसरा, अगर आपने किसी से नहीं पढ़ा है और खुद से इसको तैयार कर लिया है तो फिर इस योजना में टाइम खराब करने का मतलब नहीं है। तीसरा, अगर ना तो किसी सर से पढ़ा हुआ है ना आपने खुद से पढ़ा हुआ तो मेरी क्लास देख सकते हैं, क्योंकि मैं भी कोशिश कर रहा हूँ कि आप लोगों को ये योजना याद करवा दूँ साथ में। अपना इतना ही मोटिव रहेगा इस क्लास का। तो बेसिकली इस योजना को मैंने एप्लीकेशन पे तो कंप्लीट ऐप पे पढ़ाया हुआ है, उसी का मैं आपको एक शॉर्ट में बता देता हूँ इस योजना के बारे में। डिटेल सारी अपन ले लेंगे जो है, और बेसिकली सारी चीज़ें याद करवा दूंगा। कोशिश ये करूंगा कि आपने याद नहीं करी होगी योजना, आपने याद नहीं हुई होगी योजना, उसको अपनी याद कर लेंगे। तो शुरुआत करते हैं, देखिए योजना के नाम से अपन शुरुआत कर लेंगे ताकि आप लोगों को कई सारी चीज़ें क्लियर हो जाए। ये देखिए यहाँ से अपन लेंगे, इसमें लिखा हुआ है योजना के बारे में इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना। मैंने इसको अलग अलग लिखा हुआ है, ये आपको हो सकता है साफ नहीं दिखाई दे क्योंकि ये अभी पढ़ा के फिर ही आपको वापस से इसको रिकॉर्ड कर रहा हूं मैं। तो यहाँ पे लिखा हुआ इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना। सबसे पहले इस योजना का आपको एक ध्येय वाक्य याद रखना, ये परीक्षा में अगर पूछा जाए तो वो आपको ध्यान रखना कि इस योजना का जो टैग लाइन है वो टैग लाइन है जनता के लिए जनता का साथ। ये इंपॉर्टेंट लाइन है, जनता के लिए जनता का साथ। अगर परीक्षा में पूछा जाए कि इस योजना का टैग क्या है, टैग लाइन, ये इंपॉर्टेंट है, जनता के लिए जनता का साथ, जनता के लिए जनता का साथ। ये मुझे लगता है कि एग्जाम के लिए शायद इंपॉर्टेंट हो सकता है कि जनता के लिए जनता का साथ टैग लाइन कौन सी योजना की है, या फिर कौन सी योजना में ऐसा शहरी रोजगार, इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना का टैग लाइन क्या है। तो क्या टैग लाइन है? जनता के लिए जनता का साथ। इसको रट के रखना है, जनता के लिए जनता का साथ। अगली बात है कि इस इन जो शब्द हैं इन्हीं शब्दों से अपन इस योजना के बारे में डिटेल निकाल लेंगे। कैसे निकालेंगे, याद बिल्कुल कंसंट्रेट करना है। योजना का नाम क्या है? इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना। तो देखिए ऐसे याद करेंगे कि इंदिरा नाम आ रहा है, इंदिरा नाम, इसका मतलब भाई दस साल से तो हम देख ही रहे हैं कि केंद्र में तो आप बोल सकते हैं कि मोदी गवर्नमेंट है, ऐसा बोलना थोड़ा ठीक नहीं था पर मैं बोल रहा हूँ। तो वो इंदिरा जी के नाम पर, क्योंकि इंदिरा जी का संबंध कांग्रेस से, तो वो इंदिरा जी के नाम पर तो मोदी जी इस प्रकार की योजना क्यों लॉन्च करेंगे। तो इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी जो योजना है वो राज्य सरकार की योजना है, स्टेट गवर्नमेंट की है। नाम इंदिरा गांधी आ रहा है, इसका मतलब बहुत ऊपर की बात है, बहुत बड़ी बात है। बड़ी बात इसका मतलब ये देश की सबसे बड़ी शहरी क्षेत्र की योजना है, आपको ध्यान रखना अच्छे से। तो इंदिरा इंदिरा सबसे आपने क्या सीखा कि राज्य की योजना है, इसमें हंड्रेड परसेंट फंडिंग राज्य सरकार की है।
इंदिरा नाम आ रहा है तो क्या ध्यान रखेंगे, ये ध्यान रखेंगे कि साहब ये योजना है वो भारत की सबसे बड़ी शहरी क्षेत्र की योजना है, ये आपको रोजगार के लिए आपको याद रखना है। गांधी से सबसे आ रहा है कि गांधी इसमें लिखा हुआ, इन शब्दों से निकालेंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ कि परिवार, गांधी परिवार, ऐसा बोलने बोला था कि गांधी परिवार। इसका मतलब है कि ये जो योजना है ये परिवार आधारित योजना है, यहाँ पे किसी एक पर्टिकुलर व्यक्ति को इंडिकेट नहीं करके परिवार को रोजगार मिलेगा, परिवार में किसी व्यक्ति को रोजगार मिलेगा, तो ये परिवार आधारित योजना है। शहरी लिखा हुआ इसका मतलब केवल शहरी क्षेत्र की योजना है ये। रोजगार गारंटी लिखा हुआ इसका मतलब यहाँ पे रोजगार की गारंटी दी जाएगी, और कितने दिन की गारंटी दी जाएगी, सौ दिन की गारंटी आपको मिलती है, सौ दिन की गारंटी, गारंटी याद रखना, गारंटी कितने दिन की है, सौ दिन की। और ये डिमांड आधारित है, परिवार आधारित है और मांग आधारित है। इसका मतलब जैसे मुझे कोई कहे कि आपको रोजगार दे देंगे तो मैं कहूँ सर मैं तो ऑलरेडी पढ़ा रहा हूँ कहीं पे, तो मुझे क्यों चाहिए, किसी के माथे और पढ़ेंगे आप, तो आप मांगने जाएंगे तो रोजगार मिलेगा। साथ ही साथ में याद रखना कि दो हज़ार बाईस तेईस चौबीस के बजट में इन दिनों की संख्या 125 कर दी है, 125 कर दिया है। इस स्लाइड से अपने क्या सीखा, इतनी बात सीखी, इंदिरा गांधी शहरी, फिर रोजगार गारंटी योजना। इंदिरा से सीखा कि राज्य की योजना है हंड्रेड परसेंट, गांधी से सीखा कि परिवार आधारित है, शहरी मतलब केवल शहरी क्षेत्र के लिए, रोजगार आधारित है मतलब रोजगार आपको मिलेगा, कैसा मिलेगा, मांग आधारित मिलेगा, सौ दिन का रोजगार मिलेगा। और इनको अब बढ़ा के कितना कर दिया है, तेईस चौबीस के बजट में एक सौ पच्चीस दिन कर दिया है। अब योजना सबसे अपन क्या सीखेंगे, योजना सबसे ये डिटेल सीखेंगे। तो नाम से क्या सीखा, इंदिरा से मतलब राज्य, गांधी से मतलब परिवार, शहरी मतलब केवल शहरी क्षेत्र, रोजगार गारंटी मतलब सौ दिन की गारंटी मिलेगी, कैसे गारंटी है, मांगने पर गारंटी है। और एक सौ पच्चीस था, आजकल इसको बढ़ाकर, पहले सौ था, आजकल इसको बढ़ाकर दो हज़ार तेईस चौबीस के बजट में एक सौ पच्चीस कर दिया। अब नाम आता अंतिम योजना। योजना से अपन क्या क्या सीखेंगे, ये सब सीखेंगे। देखिए मेरा आपको केवल याद कराने का पर्पज है, बाकी मेरा और कोई ऑब्जेक्टिव है नहीं, मैं आपको पहले बता दूं, क्योंकि ये सरकारों की बातें करना, चुनाव की बातें करना, पार्टी की बातें करना, ये अपना काम थोड़ी, ये अपन करने लग गए तो फिर जो जो फ्री लोग हैं वो क्या करेंगे, समझ गए। तो क्योंकि इससे आपके एक दो बात समझ में आ जाएगी। यहाँ पे इंदिरा शब्द आ रहा था, तो इंदिरा वैसे आपको पता है कि इंदिरा जी के घर पे बाई काम करने के लिए आती थी, है ना, बाई तो आती होंगी, वो भी बात है। तो बाई का मतलब बाई, बाई, बाई पहले याद रखेंगे, बजट में पहले पहले वाला याद हो जाए तो अगले वाला अपने आप याद हो जाएगा। तो इंदिरा गांधी मतलब बाई, इनके घर पे बाई आती काम करने के लिए। बाईस तेईस में बजट बाईस तेईस में इस योजना का घोषणा हुई, आपको ध्यान रखना है, बाईस तेईस, बाईस तेईस में इस योजना की घोषणा हुई। अब देखिए योजना का लागू, लागू कब से हुई योजना, ये योजना का शुभारंभ कब से हो गया? तो आप जब भी आपके घर पे कोई बाई आती है उसको जो काम बोलोगे वो ना ना करती रहती है हमेशा। तो ना ना मतलब no no by, no no by, ये आपको याद रखना परीक्षा में आ सकता है कि नो नो बाई, इसको योजना शुभारंभ हो गया।
कहाँ से हुआ? तो ज्यादा बाइयां जो बच्चे जयपुर में तैयारी करते हैं वो बाई घर पे बुला के खाना बनवाते ही हैं, तो जयपुर से ही होगा। ऑब्वियस सी बात है कि इंदिरा गांधी योजना है, इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना है, तो जयपुर से। बाई को हमेशा लगता है कि आपके घर पे तो खान गड्डी पड़ी है, वो जब चाहे पैसे मांग लेती है, तो खान बावड़ी जयपुर से। और बाई को एक बात और लगती है कि आपके घर पे बिल्कुल ठाठ हो रखे है, तो ठाठ सौ करोड़ मतलब आठ सौ करोड़ का इसका बजट का प्रावधान रखा गया है। इस स्लाइड से अपन क्या क्या सीखे? इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना, इंदिरा से मतलब, इंदिरा से मतलब ये राज्य स्तर की योजना है, गांधी से मतलब परिवार आधारित है, शहरी मतलब केवल शहरी क्षेत्र के लिए, रोजगार गारंटी सौ दिन का रोजगार, कैसा रोजगार? डिमांड आधारित रोजगार। बजट में कितना कर दिया? तेईस चौबीस में इसको एक सौ पच्चीस कर दिया। तेज जनता के लिए जनता का साथ बहुत इंपॉर्टेंट है, ये इसकी टैगलाइन है। और बाई इंदिरा जी के घर पे बाई तेईस के बजट में इसकी घोषणा हुई, शुभारंभ नौ नौ बाई नौ नौ मतलब नौ सितंबर दो हजार बाईस को योजना का शुभारंभ हो गया। कहाँ से हुआ? तो ज्यादा बाई जयपुर में होती है, तो जयपुर खान बावड़ी, और बाइयों को ठाठ लगता है घर पे, ठाठ सौ करोड़ आठ सौ करोड़ का बजट प्रावधान रखा गया। अब आप वापस थोड़ा सा पीछे से पकड़ लेते हैं कि यहाँ पे जो शहरी क्षेत्र का के लोगों को जो मिलेगा, तो इसका मतलब यहाँ पे शहरी परिवार शामिल है, शहरी परिवार, क्योंकि शहर के परिवार आधारित है तो शहरी परिवार शामिल है। इसका मतलब है कि शहर के कौन कौन से लोगों को मिलेगा, तो यहाँ पे चार लोग आपको ध्यान रखना है कि शहर के चार प्रकार के लोगों को ये रोजगार दे दिया जाएगा। पहला, पहला सब विशेष रूप से आर्थिक जो कमजोर जो वर्ग है, विशेष रूप से आर्थिक जो कमजोर वर्ग है उसको मिलेगा। दूसरा जो असहाय है उनको मिल जाएगा, असहाय परिवार को। तीसरा जो बेरोजगार है, बेरोजगार उनको, और चौथा प्रवासी जो मजदूर है उनको मिलेगा। ये कितने? चार। पहला कौन सा है? पहला साहब आर्थिक कमजोर है, कमजोर होगा इसका मतलब उसकी कोई सहायता नहीं करेगा, वो बेरोजगार रहेगा और फिर वो कहीं प्रवास कर जाएगा। तो सबसे पहले कमजोर रहेगा, उसकी कोई सहायता नहीं करेगा, वो बेरोजगार हो जाएगा और वो प्रवास कर जाएगा। अब ध्यान रखना है कि जो विशेष रूप से आर्थिक जो कमजोर वर्ग हैं, असहाय हैं और बेरोजगार हैं, उनको रोजगार सामान्यतः मिलता ही रहेगा, पर जो प्रवासी मजदूर है उनको एक कंडीशन में मिल सकता है, कोई आपदा हुई, कोई महामारी हुई, उस ऐसी स्थिति में प्रवासी मजदूरों को भी रोजगार दिया जा सकता है। साथ में आपको याद रखना है, बेरोजगार से एक चीज पकड़ लो यहाँ पे, बेरोजगार कहेंगे किसे आप? देखिए मेरा मतलब तो ये है कि आपके घर में कोई, आप जब तक स्कूल में पढ़ रहे थे, अठारह साल से कम की उम्र के थे, तो आपको ये नहीं कहते थे कि बेरोजगार पढ़ा है। और घर पे कोई साठ साल का कोई व्यक्ति है जो बूढ़ा है मान लेते हैं, वो ये नहीं कहेगा कि बेरोजगार पड़े हैं ये। इसका मतलब अठारह से साठ साल की जो एज है वही मान के चलिए कि रोजगार की एज है। तो इसमें जो रोजगार दिया जाएगा वो अठारह से साठ साल की उम्र तक के दिया जाएगा। इसको एक तरीके से और याद कर सकते हैं, सरकार कोई पचड़े में फंसना नहीं चाहेगी। इसका मतलब आपको पता है कि अठारह साल से कम की उम्र के जो बच्चे हैं, जो लोग हैं, उनको खतरनाक जगह पे तो वैसे ही नहीं लगाया जाएगा, याद करवाने के लिए बोल रहा हूँ। साठ साल में रिटायरमेंट हो ही जाता है, तो अठारह से साठ के बीच की एज हो गई, इनको ये रोजगार दे दिया जाएगा। समझ में आ गया। साथ साथ याद रखना है कि इसमें एक चीज और है कि जिस वार्ड में है आपको प्रयास किया जाएगा उस वार्ड में आपको रोजगार प्रदान कर, उस वार्ड के एरिया में आपको रोजगार प्रदान कर दिया जाए। यहाँ तक आपकी बात समझ में आ गई होगी। अगली बात अपन इसमें देखें तो अब आपको रोजगार मिलेगा, याद रखना, तो आप क्या हो जाएंगे, स्वायत्त हो जाएंगे, स्वायत्त हो जाएंगे, बिल्कुल धारधार हो जाएंगे आप, स्वायत्त और धारदार हो जाएंगे। मतलब रोजगार मिलते ही, इंदिरा गांधी रोजगार में आपको रोजगार मिलते ही आप ये स्वायत्त शासन विभाग की योजना होगी, आप स्वायत्त हो जाएंगे। इसके मंत्री शांति धारीवाल जी, मतलब धारदार हो जाएंगे आप लोग। दो सौ चालीस, दो सौ चालीस नगर निकायों में संचालित है। ये जीके का प्रश्न है, इसको आप अलग से याद रख सकते हैं कि साहब दो सौ चालीस जो नगर निकाय हैं, जिसमें नगर निगम दस हो गए, परिषद छत्तीस हो गई और पालिका एक सौ चौरानवे हो गई। एक ये याद करना चाहिए तो आर्थिक समीक्षा में इस पेज को हाईलाइट किया हुआ है कि इसमें सत्रह हजार, सत्रह लाख इकसठ हजार सात सौ साठ मानव दिवस सर्जित किए गए हैं। अब ये मानव दिवस क्या चीज होती है मैं बता दूं। मान लेते दस लोगों को रोजगार मिला और उन्होंने सौ सौ दिन तक रोजगार किया, तो टोटल दिवस कितने सर्जित कर दिए उन्होंने, हजार दिवस सर्जित कर दिए। ऐसे ही आर्थिक समीक्षा में इस एक लाइन को लिखा हुआ है, मैं इसके स्टार मार्क कर देता हूं, याद करना चाहें तो कर सकते हैं कि साहब इसमें जो मानव दिवस है वो सत्रह इकसठ सात सौ साठ सर्जित किए गए हैं। कितने नगर निकायों में संचालित है, दो सौ चालीस में संचालित है। यहां तक समझ में आ गया। इसके बाद में देखते हैं इस योजना के बारे में। हाँ, अब अगर आपको शिकायत वगैरह करनी है तो इसके लिए एक तो पोर्टल है जो आपको मैं स्लाइड पे दिखाऊंगा पीछे। ये तो पोर्टल है I R G Y urban mission portal. यहाँ पे मिस पोर्टल लिखा हुआ था, आप इसको मिस, मिस पोर्टल करेंगे, मिशन पोर्टल नहीं है, मिशन को आप मिस शॉर्ट कर दिया। तो ये इंदिरा गांधी अर्बन का मतलब शहरी मिशन पोर्टल है और टोल फ्री नंबर इसका एक सौ इक्यासी है, जो आपको मेन स्लाइड पे दिखा हुआ साफ साफ उस पर ही मिल जाएगा आपको दिखा हुआ एक सौ इक्यासी, इसकी शिकायत वगैरह आप कर सकते हैं। इसके बाद अगर अपन बात करें तो पंजीकरण, अब शहरी क्षेत्र में मैंने आपको जब पढ़ाया था तो आपको मैंने मुख्य नगरपालिका अधिकारी के कर्तव्य बता दिए थे। अनुच्छेद धारा उनचास में बताया था कि मुख्य ईओ के कार्य क्या होते हैं। ईओ का कार्य होता है कि शहरी क्षेत्र में ठोस कचरा प्रबंधन का देख रेख करना, अतिक्रमण को रोकने संबंधित कार्य हो जाएंगे, पर्यावरण से संबंधित कार्य हो जाएंगे। तो जो काम ईओ के बहुत ध्यान से सुनना, वो के वो काम इस योजना में करवाएंगे। जो काम ईओ के हैं, ईओ के लिए क्या देखेंगे, मैंने पढ़ा रखा है उनचास की धारा देखेंगे। उनचास की धारा या आपने कहीं से और पढ़ रखा तो उनचास की धारा में जो काम ईओ के हैं सारे काम इस योजना में करेंगे, याद रह जाएगा, ठीक है। इसमें योजना में जो पंजीकरण, अब किसके पास रजिस्ट्रेशन पंजीकरण करेगा कौन, काम आपसे करवा कौन रहा, ईओ, तो आप इसका पंजीकरण अधिकारी कौन होगा, मुख्य नगरपालिका अधिकारी। साथ ही एक बात आपको याद रखनी है, पंद्रह दिवस वाली, जब आपने रजिस्ट्रेशन करवा लिया, पंजीकरण करवा लिया, तो आपको नौकरी पंद्रह दिन में आपको जॉब मिल जाएगी। एक बात और इंटरेस्टिंग है, जब आपने काम कर लिया तो अगले पंद्रह दिवस में आपके खाते में बैंक भुगतान आ जाएगा, मतलब बैंक आपके खाते में अगले पंद्रह दिवस में आपके क्या कर देगी, भुगतान कर देगी।
पर ये जो पंद्रह दिवस की कैटेगरी है दो लोगों के लिए ही है। इसका मतलब ये है या तो अर्ध कुशल टाइप के हैं या कुशल टाइप के हैं। अब कोई उच्च कुशल आदमी है जो कंप्यूटर सॉफ्टवेयर का जानकार है, उसको रोजगार चाहिए। अब हो सकता है कि जल्दी रोजगार उसको नहीं अवेलेबल करवाया जाए, इन दो श्रेणी के लोगों को रोजगार अवेलेबल करवा दिया जाएगा। पंद्रह पंद्रह दिवस का यहाँ पे चक्कर याद रखना, पंद्रह दिवस में रोजगार दे दिया जाएगा, पंद्रह दिवस में अगले पंद्रह दिवस में आपको भुगतान कर दिया जाएगा। इसके बाद अगर याद रखें तो इसमें ये कार्य हैं, ये बताऊंगा नहीं, श्रेणी है लिखी हुई है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। पहला काम पर्यावरण संरक्षण का है, पर्यावरण संरक्षण के बाद में जल संरक्षण का है, ये सारे 49 में मैंने बताए हुए हैं। उसके बाद में स्वच्छता का काम है, उसके बाद में संपत्ति रिस्टोरेशन, ये अनुच्छेद उनचालीस, उनचास, 49 भारत के संविधान के अनुच्छेद में भी पढ़ाया था नीति निर्देशक तत्वों में, और मैंने 49 में ईओ के कार्यों में पढ़ाया था। फिर कन्वर्जेंस के कार्य हैं, फिर सेवा सर्विस संबंधी कार्य हैं, रिकॉर्ड कीपिंग से संबंधित कार्य हैं, मल्टीटास्किंग स्टाफ के काम करवाए जा सकते हैं, कोई मॉडल भवन बन रहा है उससे संबंधित कार्य हो सकते हैं। धारा दो सौ तैंतीस, चौंतीस, पैंतीस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस में अपने ठोस कचरा प्रबंधन पढ़ा था, ठोस कचरा प्रबंधन, डोर टू डोर कलेक्शन के कार्य इनसे करवाए जा सकते हैं। जो कार्य हैं अवैध होर्डिंग है, बैनर है, धारा 245 में मैंने आपको बताया था, सरकारी भूमि के अतिक्रमण हटाना, उनसे संबंधित कार्य भी इनसे करवाए जा सकते हैं। कई सारे काम इनसे करवाए जा सकते हैं। श्रेणी याद कर लेना, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ प्रकार की श्रेणी के कार्य होंगे। इसके लिए आप धारा 49 देख लेंगे और इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं कि ये ये कार्य करवाए जाएंगे। साथ में आपको सीधा गूगल करना है कि इस योजना के तहत कौन से कार्य होंगे, उसको एक एक पेज पे लिख लेना। इन कार्यों को याद नहीं करवा सकता, ना जरूरत है याद करने की, क्रम याद कर लेना। अब कार्य यहाँ पे कितने प्रकार के हो सकते हैं? कार्य दो प्रकार के हो सकते हैं। वो कार्य जो सामान्य प्रकृति के हैं, जैसे गड्ढा खोदना है। अब गड्ढे खोदने का काम सामान्य प्रकृति का कार्य, आपको गड्ढे की खुदाई करनी है, कोई दीवार चिन्नी है, या कोई गड्ढा खोदना है, या कोई पौधा लगाना है, इसमें ज़्यादा फोकस जब गड्ढा खोदेंगे तो किस पे रहेगा? गड्ढे के लिए मशीन लेके आएंगे या मजदूर ज़्यादा अच्छे लगाएंगे? मजदूर ज़्यादा अच्छे लगा देंगे कि भाई ये जो काम होते हैं ये मैनुअल हाथ से किए जाते हैं। ऐसे तो नरेगा में जो आपको कहते हैं साहब ये इधर से जेसीबी, मतलब आपको 10 फीट की एक खाई खोदनी है, आप कहोगे मेरे भाई के पास जेसीबी है, मैं एक मिनट में खुदवा देता हूँ, मेरा 10 दिन का काम हो गया। नहीं, हाथ से सारे काम करने पड़ेंगे। तो यहाँ पे जो सामान्य कार्य हैं, सामान्य कार्य मान लो आपको सौ रुपये खर्च करने हैं तो पिचहत्तर रुपये मजदूरी में ही खर्च करेंगे, क्योंकि भाई आपको गड्ढा खोदना है तो ज़्यादा ज़्यादा मजदूरी देंगे। सामग्री कितने की आएगी, एक फावड़ी आ जाएगी एक और एक कुछ और कोई कुदाली वगैरह आ जाएगी, तो पच्चीस रुपये उस सामग्री पे खर्च करेंगे और पिचहत्तर रुपये किस में खर्च करेंगे, मजदूरी पर। सामान्य कार्य में मजदूरी पर ज़्यादा फोकस होता है, पर आपको कंप्यूटर सॉफ्टवेयर है वो अपडेट करना है या कंप्यूटर के कोई तकनीकी कार्य कराना है, टेक्निकल काम कराना, वहाँ पे मशीनों के पैसे ज़्यादा लगते हैं, तो वहाँ पे सामग्री के पिचहत्तर रुपये लगेंगे और मजदूर तो एक आदमी भी बीस कंप्यूटरों को मैनेज कर सकता है, तो वहाँ पे मजदूरी वो पच्चीस रुपये होगी, याद रखना। तो सामान्य प्रकृति के कार्य में ये और विशेष प्रकृति के कार्य में ये कार्य है। क्लियर। नेक्स्ट।
इसमें देखेंगे कार्यों का चिन्हीकरण मैंने पीछे बता दिया, ये ईओ के द्वारा किया जाएगा। साथ में याद रखना, आपको मैंने बताया था कि कोई आपात की स्थिति आ जाए 313 धारा 313, तो अगर ईओ कार्य करने से कुछ कतराई कर रहा है, ईओ नहीं कर रहा, तो फिर कलेक्टर द्वारा कार्य किया जाएगा। यहाँ भी यही लिखा हुआ है, ईओ काम करेगा और इसकी जो मॉनिटरिंग है वो जिला कलेक्टर के द्वारा की जाएगी, जिला कलेक्टर के द्वारा, ठीक है। वैसे तीन स्तर पर समितियां बनती है, ये भी अपन ने नगर पालिका एक्ट में डिस्कस किया है। राज्य स्तर, फिर जिला स्तर हो जाएगा, राज्य स्तर हो जाएगा, जिला स्तर हो जाएगा और एक संभाग स्तर हो जाएगा। अगली साइड में पढ़ाऊंगा। यहाँ पर क्या रखना है, ईओ कार्य का चिन्हीकरण करेगा और जिला कलेक्टर है वो जिला परियोजना अधिकारी होता है, प्रोजेक्ट ऑफिसर डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर होता है, क्योंकि ईओ और कलेक्टर के संबंध अपन ने पढ़ रखे हैं। यहाँ पे आपको याद रखना है कि जो प्रशासनिक और वित्तीय स्वीकृतियां हैं, मैंने आपको क्या बताया जब 49 पढ़ाया तब कि ईओ का पद एकमात्र ऐसा पद है जिसके पास में मजिस्ट्रियल थोड़े पावर होते हैं, फिनेंशियल पावर भी होते हैं, एग्जीक्यूटिव भी पावर होते हैं। तो देख लो, एडमिनिस्ट्रेटिव और फिनेंशियल पावर कौन देगा, अधिशासी अधिकारी दे देगा। तो क्वेश्चन पूछे कि इस योजना में प्रशासनिक और वित्तीय स्वीकृतियां किसके द्वारा दी जाएंगी, तो ऑब्वियस सी बात आप बता दें कि साहब अधिशासी अधिकारी के द्वारा दी जाएंगी, ईओ के द्वारा दी जाएंगी। ये अपने ऑलरेडी पढ़ रखा है, वहां से लिंक करेंगे तो ये योजना बहुत आसान है, आसानी से याद हो जाएगी। इसके बाद में इसके लिए समितियां, समिति इसके लिए तीन स्तर पर बनेंगी, राज्य, संभाग और नीचे नीचे आपका जिला। रिलेट करना आपको 324, 325। मैंने आपको क्या बताया था कि अगर एक जिले की दो नगर पालिकाओं के बीच में लड़ाई हो जाए तो जिला कलेक्टर निपटान करेंगे। याद, इससे ये याद हो जाएगा, एक जिले की दो नगर पालिकाओं के बीच में लड़ाई हुए तो समाधान किसके द्वारा किया जाएगा, तो जिला कलेक्टर करेंगे। दो जिलों की नगर पालिकाओं के बीच में लड़ाई हो जाए तो निपटान कौन करेंगे, संभागीय आयुक्त करेंगे। जिले की नगर पालिका और कोई अन्य बोर्ड, बिजली बोर्ड की लड़ाई होगी तो निपटान कौन करेगी, राज्य सरकार करेगी। ये इधर है बस समितियां। जिला स्तर पर समिति बनेगी, संभाग स्तर पर समिति बनेगी और राज्य स्तर पर समिति बनेगी। संभाग स्तर पर, जिला स्तर पर जो समिति बनेगी उसके अध्यक्ष कौन होते हैं, आपको पता लग गया, जिला कलेक्टर। दो नगर पालिकाओं की लड़ाई जिला कलेक्टर। संभाग स्तर पर जो कमेटी बनेगी संभाग स्तर पर, इसके हेड किसको बनाया गया है, संभागीय आयुक्त को बनाया गया, डिविजनल कमिश्नर को। अर्थात दो जिलों की नगर पालिकाओं की लड़ाई, जिले की नगर पालिका की लड़ाई और बिजली बोर्ड की लड़ाई मुख्य सचिव, याद रहेगा। मतलब राज्य सरकार, राज्य सरकार के हेड प्रमुख शासन सचिव हो जाएंगे, संभाग के हेड संभागीय आयुक्त और जिला स्तर पर जिला कलेक्टर। अब इनकी मीटिंग्स भी हैं, अब इतना गहराई में जाके तो फिर हर एक फैक्चुअल डिटेल कैसे याद रहेगी, पर तीन महीने में एक बार इसकी मॉनिटरिंग की बैठक होगी। इसकी जो संभाग वाली है इसकी दो महीने में बैठक की जाएगी और जिला स्तर पर एक माह में इसकी बैठक की जाएगी। इंपॉर्टेंट ये नहीं कि अपन कितना डिटेल पढ़ रहे हैं, इंपॉर्टेंट ये कि अपन कितना पढ़ के उसको याद कर रहे हैं, तो आप याद कर रहे हैं साथ में, ये बड़ी बात है। नेक्स्ट, इसके लिए मजदूरी है, मजदूरी भी मैं आपको याद करवा देता हूँ। देखिए मजदूरी की जो दरें हैं वो पहले तो याद करना कि श्रम विभाग लेबर लेबर जो डिपार्टमेंट है वो मजदूरी की दरें तय करता है, ठीक है। तो श्रम विभाग मजदूरी की दरें तय करता है, इसमें एक मजदूरी पकड़नी है, बाकी सारी याद हो जाएंगी। जैसे आपको याद रखना है कि दो पाँच नौ ये अकुशल मजदूर की मजदूरी है, अकुशल मजदूर की। इसमें आपको बारह जोड़ने हैं तो कितने आ जाएंगे, दो सौ इकहत्तर। ये हो जाएगी अर्ध कुशल की। इसमें आपको बारह जोड़ने हैं, ये हो जाएगी कुशल की। इसमें आपको पचास जोड़ने हैं, ये हो जाएगी उच्च कुशल की तीन सौ तैंतीस। तो क्या याद रखेंगे, पहला क्वेश्चन, इनकी मजदूरी कौन तय करेगा, श्रम विभाग तय करेगा। कितना मिलेगा, अकुशल को कितना मिलेगा, दो सौ उनसठ रुपये। अर्ध कुशल को कितना मिलेगा, दो सौ इकहत्तर रुपये। कुशल को कितना मिलेगा, दो सौ तिरासी रुपये। उच्च कुशल को मिलेगा तीन सौ तैंतीस रुपये। तो प्लस बारह बारह जोड़ने, फिर लास्ट में पचास जोड़ देने। एक याद रखना है, मेट किस में शामिल किया जाएगा, मेट एक अलग ही प्राणी है। नगरपालिका या नरेगा में आपने देखा होगा कि जब नरेगा में जब काम किया जा, जाता है तो उस समय एक व्यक्ति डायरी लेके खड़ा होता है, उसको मेट बोलते हैं। वो डायरी लेकर के मतलब पढ़ा लिखा आदमी है, ज़्यादा पढ़ लेता तो कॉलेज चला जाता है, इसलिए उसने लड़का तो बारहवीं तक की पढ़ाई कर ली, लड़की है साहब वो दसवीं तक की पढ़ाई करनी जरूरी है। साथ में ईओ के ईओ 49 में मैंने आपको बताया था कि कुछ मॉनिटरिंग प्रशिक्षण के कार्य, याद आ रहा है कि कुछ 49 में मैंने बताया, आपने लिखा था नोट्स में कि कुछ मॉनिटरिंग के कार्य भी करेगा ईओ। मॉनिटरिंग करना, प्रशिक्षण के कार्य करना, तो मेट को प्रशिक्षण देने का कार्य किसके द्वारा किया जाएगा, मेट जो प्रशिक्षित जिम्मेदारी है, मेट की जो मॉनिटरिंग की जो जिम्मेदारी वो ईओ की है, याद रखना। और सरकार ने एक फरमान और निकाल लिया कि अब नेक्स्ट से जो ईओ लगाए जाएंगे अप्रैल के बाद में, वो ईओ मतलब ट्रेंड ईओ होने चाहिए। बारहवीं पास तो कोई भी मिल जाएगा, ट्रेंड ईओ होने चाहिए अप्रैल दो हज़ार अभी तेईस के बाद में। साथ में आपको याद रखना है कि इसमें एक इंटरेस्टिंग बात अपने पढ़ी थी धारा पचपन में। धारा पचपन में मैंने ये बताया था कि कुछ समितियां बनती हैं और उसमें एक अपने वित्त समिति की बात करी थी, फाइनेंस कमेटी की। वित्त समिति में जो टेन मेंबर मैंने आपको बताए थे कि हो सकते हैं। वित्त समिति द्वारा इस योजना का सामाजिक अंकेक्षण किया जाएगा, सोशल ऑडिट की जाएगी। सोशल ऑडिट कौन करेगा, वित्त समिति के द्वारा। याद हो गया। चलिए अब एक बार एक मिनट थोड़ा सा ब्रीफली मैं आपको वापस याद करवा देता हूं। देखिए योजना के नाम से क्या समझ में आएगा, इंदिरा से मतलब राज्य सरकार की, गांधी से मतलब परिवार आधारित, शहरी मतलब शहरी क्षेत्र के लिए, गारंटी योजना मतलब सौ दिन की गारंटी का रोजगार मिलेगा, मांग आधारित मिलेगा। इसको बढ़ा के कितना कर दिया, देश की सबसे बड़ी योजना है। और इसका आपको याद रखना कि देश की सबसे बड़ी योजना है। इसके बाद आपको याद रखना कि योजना में जो बजट, कौन से बजट में इस योजना का आया, बाई तेईस, नौ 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 करेगी बाई दो हजार बाईस। और जयपुर में मैडम को लगता है बाई को कि ये तो इनके यहाँ तो खान खान गड़ी हुई है, खान बावड़ी, और इनके ठाठ और के आठ सौ करोड़ आठ सौ करोड़ का बजट।
याद रखना कि जनता के लिए जनता का साथ, ये योजना की टैगलाइन है। अब इन दिवसों को कितना कर दिया, 125 कर दिया। साथ में आपको याद रखना है शहरी क्षेत्र है, इसमें ये परिवार है, चार कैटेगरी, चार कैटेगरी में दिया जाएगा। उम्र कितनी होनी चाहिए, अठारह साठ होनी चाहिए लाभार्थी की। साथ में आप याद रख सकते हैं कि रोजगार है वो ये मतलब कौन कौन सा डिपार्टमेंट आपको रोजगार मिलता है, आप स्वायत्त हो जाएंगे तो स्वायत्त शासन विभाग की योजना है, 240 जगह चलाई जा रही है, 10, 36 और एक सौ चौरानवे। और ये मान कार्य दिवस, कार्य दिवस का आप समझ में आ गया, इसे कार्य दिवस कहा जाता है। और सत्रह लाख इकसठ हजार सात सौ साठ मानव दिवस सर्जित किए गए हैं। इसके बाद में इसके टोल फ्री नंबर जो अभी हम आपको दिखाऊंगा, ये इसका पोर्टल। इसके बाद में अपन ने इसमें डिस्कस किया कि साहब इसमें जो पंजीकरण है ये आपने 49 में पढ़ा था सीएमओ, और रोजगार 15 दिन में, भुगतान 15 दिन में अगले में, और अर्ध कुशल और जो कुशल है उन्हीं को 15 दिन में मिलेगा। इसके बाद में अपने डिस्कस कर लिया कि साहब ये कार्य हैं जो 49 में मैंने डिस्कस करवाए हुए हैं, एक बार देख लेना, गूगल करना कि इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना में कार्य वो कौन से होंगे, उनकी एक लिस्ट बना लेना अलग से, क्योंकि उनका क्रम पूछ सकता है। इसके बाद में अगली बात हो गई कि साहब कार्य दो प्रकार के, सामान्य और विशेष। सामान्य में साहब ये होगा मजदूरी कार्य, और विशेष में ये अनुपात होगा। इसके बाद में मैंने आपको बता दिया कि साहब कार्य चिन्हीकरण ईओ करेगा, और इसके लिए तीन स्तर पर एक समिति बनाई जाएगी, और प्रशासनिक और वित्तीय स्वीकृति ईओ के पास में पावर होते ही अधिशासी अधिकारी आयुक्त के पास में। और तीन स्तर पे समितियां मैंने बता दी, दो के बीच की लड़ाई होती है जिला कलेक्टर, एक दो जिलों की होती है तो संभागीय आयुक्त, और बोर्ड के साथ लड़ाई होती है तो राज्य सरकार। इनकी मीटिंग वगैरह याद रखें तीन महीने, दो महीने, एक महीने में होती है। इसके बाद में ये मजदूरी वाला मैंने आपको बता दिया, ये मजदूरी मिलेगी धारा पचपन में तहत सामाजिक अंकेक्षण वित्त समिति के द्वारा किया जाएगा। और तो मेरे हिसाब से क्या होगा इसमें कुछ समझ में मुझे आ नहीं रहा है, फिर भी आप देखना चाहें तो ये इस योजना का जो पोर्टल मैंने आपको बता दिया, जनता के लिए जनता का साथ इधर हो गया, और सौ दिन के रोजगार का यहाँ पे लिखा हुआ है। इधर देखिए अगर आप देखना चाहें तो इसमें यहाँ पे <clears throat> ये लिखा हुआ है साहब देश की सबसे बड़ी, देखिए ये जो लाइन लिखी हुई है, देश में सबसे बड़ी रोजगार गारंटी योजना, मतलब देश की सबसे बड़ी रोजगार गारंटी योजना है। लाभार्थी खुद या ई मित्र के माध्यम से रजिस्ट्रेशन करा सकता है। जरूरतमंद परिवार, परिवार लिखा हुआ, परिवारों को रोजगार दिया जाएगा। साथ ही इसमें लिखा हुआ कि योजना के लिए सालाना आठ सौ करोड़, आठ सौ करोड़ का बजट होगा। आवेदन कैसे करना, जन आधार नंबर या जन आधार पंजीयन की रसीद होनी चाहिए, बस जन आधार से इसमें पंजीकरण कर सकते हैं। ये कुछ एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन आप ऐड कर सकते हैं। लाभार्थी खुद या मित्र के माध्यम से कर सकते हैं। और इसके बाद में और इसमें देखना है तो देख सकते हैं।
देखिए इस इस एक न्यूज़पेपर की कटिंग को खोलते हैं। शहर में सौ दिन के रोजगार की गारंटी वित्त विभाग ने दी हरी झंडी, ये लिखा हुआ इसमें। अब ये मैंने कुछ नहीं किया, सही बताऊं तो मैंने कोई रिसर्च नहीं किया है और इसमें रिसर्च की जरूरत ही नहीं, क्योंकि जैसे गूगल करेंगे सारी चीज़ अपने आप सामने मिल जाती है। तो मैंने कोई ऐसा एक्स्ट्रा प्रयास नहीं किया कि आपको लगे कि इस टीचर ने तो तीर ही मार दिया। ये सब लिखा हुआ गूगल करते ही, इसमें लिखा हुआ कि साहब योजना की शुरुआत, समन्वय समिति कैसे बनेगी, कलेक्टर को इसकी जिम्मेदारी दी गई है, संभाग स्तर पर कौन सी समिति है, राज्य स्तर पर कौन सी समिति है, जिला स्तर पर कौन सी समिति है, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे अपने आप ही लिखी हुई है, अपन को कुछ करना ही नहीं पड़ रहा है इसमें। अब इस न्यूज़ को खोलते हैं तो इस न्यूज़ में कुछ नया मिल जाएगा ये योजना के बारे में कि साहब इसका मसौदा तैयार कर लिया गया है, इसमें पात्र कौन होंगे, शहर में निवास करने वाला प्रत्येक परिवार अठारह से साठ वर्ष की उम्र वाला, ये लिखा हुआ है। साथ में ऐसे होगा पंजीकरण, पंजीकरण की डिटेल दी हुई है। पंजीकरण के लिए जन आधार कार्ड होना जरूरी है। योजना के पोर्टल पर ऑनलाइन आवेदन के साथ निकाय व जोन कार्यालय और ई मित्र पर इसका आवेदन हो सकता है। जिस वार्ड का निवासी है वहीं रोजगार मिलेगा। प्रवासी मजदूर भी होंगे इसमें शामिल। अब इसमें कौन कौन शामिल होगा उसकी बात की गई है। क्या क्या कार्य किए जाएंगे ये भी एक फार्म में आया हुआ है। सार्वजनिक कार्य, फुटपाथ कार्य, परंपरागत रेन वाटर, कचरा, गौशालाओं संबंधित कार्य, अतिक्रमण हटाने का कार्य, सुरक्षा के कार्य, उद्यानिकी के कार्य, ये सब लिखा हुआ है यहाँ पे। इसके बाद अगर ये देखें तो ये देख सकते हैं देश में सबसे बड़ी शहरी रोजगार गारंटी की योजना है, ये इसमें साफ साफ डिटेल लिखी हुई है साहब, ये लिखा हुआ सारा सारा, ये लिखा हुआ पंद्रह दिन में भुगतान कर दिया जाएगा, योजना की डिटेल यहाँ पे लिखी हुई है। ये न्यूज खोल के देखें तो ये देख सकते हैं सौ दिन का रोजगार अठारह से साठ वर्ष के व्यक्ति होंगे पंजीकृत, ये लिखा हुआ यहाँ पे सब लिखा हुआ। देखिए अठारह से साठ वर्ष का व्यक्ति, ये पारिश्रमिक का अनुपात क्या रखा जाएगा, बैंक खाते में अगले पंद्रह दिन में भुगतान कर दिया जाएगा। अब इसमें मुझे नहीं लगता कि कुछ स्पेशल मैंने किया है, ये साफ साफ यहीं पे लिखा हुआ, मैंने इसको एक जगह आपको बता दिया है, बता दिया है ये सारी इसकी न्यूज़। और भी इसमें देखेंगे तो कई सारी न्यूज़ में अगर आप देखेंगे और मिल जाएगा कुछ। ये जॉब कार्ड का विवरण, जैसे इसको मान लेते हैं अपन ओपन कर लेते हैं तो यहाँ पे आपको आवेदन के आवेदन के बारे में पता लग जाएगा कि आपको आवेदन किस प्रकार से करना है। देखिए एक चीज़ आपको बताता हूँ, यहाँ पे आपको जो डिटेल चाहिए इसको ही आप करेंगे तो वहाँ पे आवेदन की डिटेल मिल जाएगी कि कैसे, मतलब इसमें आवेदन वगैरह कैसे करना है, इसकी डिटेल आपको यहाँ पे मिल जाएगी। ये हर चीज़ यहीं पे लिखी हुई है। तो ऑथेंटिक सोर्स है, क्योंकि एग्जामिनर जब पेपर बनाएंगे तो यहाँ से देख के कुछ पेपर बनाएंगे, तो अपन कोशिश ये कर लेंगे कि ये अब अब किसी को भी चलाएंगे तो इसमें डिटेल आपको बता देगा सारी सारी, पंजीकरण कैसे करना है इसकी डिटेल आपको यहाँ पे मिल जाएगी, ये चल जाएगा सारा का सारा। तो इसलिए मैंने कोशिश क्या करी है कि आपको डिटेल बता दी जाए। फिर भी आपको लगता है इस योजना में कुछ और ऐड करना तो आप और ऐड कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं अपन नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट योजना के साथ। <clears throat>